राधे राधे दोस्तों, मैं फिर से आ गई हूँ कुछ tips एंड ट्रिक्स के साथ जो आपके kitchen के काम को और घर के काम को आसान बनाएगा। यहाँ पे मैं आपको कुछ ऐसे tips बताऊँगी जिससे आपके बहुत सारे पैसे बचेंगे। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। मेरी पहली tips ये है, जब हम सब्ज़ी फ्राई करते हैं या फिर दाल फ्राई करते हैं, जब आप तड़का लगाइए तो उसमें ये लिड ज़रूर लगा दीजिए उसी टाइम पे। इससे क्या होगा, जो भी सब्ज़ी या फिर जो बाहर आता है, जो आपके चूल्हे पे आके गिरता है, वो आपके इसमें लिड में ही लगा रहेगा और आपका चूल्हा भी साफ़ रहेगा और काउंटर टॉप भी साफ़ रहेगा। इससे आपकी मेहनत भी बचेगी, क्लीनिंग का टाइम बचेगा। तो वीडियो यूजफुल लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।
अगली tips मेरे इस आंवले को लेकर के है। आप सर्दियों में आंवले की चटनी सभी खाते हैं। तो आंवले की चटनी पहले मैं इस तरह से इसको कट करके बनाती थी, इसके पीस बनाती थी, फिर पीसती थी तो बहुत ही टाइम लगता था और मेहनत भी लगती थी। तो अब मैं क्या करती हूँ, इसको इस तरह से घिस के फिर हम इसको अगर पीसते हैं तो इसमें टाइम और मेहनत दोनों ही कम लगेंगे और आपका काम आसानी से हो जाएगा। चाहे आप सिलबट्टे में पीसें या फिर मिक्सर जार में पीसें, दोनों में ही आपका बहुत कम टाइम लगेगा और आपका काम आसान हो जाएगा। क्योंकि पहले मैं मिक्सर में जब इसको पीसती थी तो मेरा मिक्सर कई बार ख़राब हो चुका है। तो ये मैंने अपनी गलतियों से सीखा है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। tips अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करके शेयर भी करिएगा दोस्तों में और कमेंट करके मुझे ज़रूर से ज़रूर बताइएगा
कि आपको ये tips कैसी लगी। तो चलिए बढ़ते हैं दूसरे tips की तरफ।
फ्रेंड्स, अगर आप जार में इस तरह से मिक्सर जार में चटनी बना रहे हैं तो आपको क्या करना है, इसमें नमक ऐड कर देना है इसी के साथ। इससे आपको दो फ़ायदे होंगे। एक तो मिक्सर की जो ब्लेड होती है वो शार्प बनी रहेगी, एज it बनी रहेगी और इस दूसरा बेनिफिट ये है कि जो हमारी चटनी है ना वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। अगर हम बाद में नमक ऐड करते हैं पीसने के बाद तो उसका टेस्ट और इसके टेस्ट में बहुत ही फ़र्क होता है और इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। ये वाली tips आप ज़रूर आजमाइएगा, फिर मुझे कमेंट करिएगा। बढ़ते हैं अगले tips की तरफ। तो इस तरह के जब छोटे से टिफ़िन बॉक्स में हम बच्चों को स्कूल के लिए कुछ खाने के लिए इस तरह से राइस, पोहा या कुछ भी देते हैं तो इसमें हम इस तरह के स्पून तो रख नहीं सकते क्योंकि स्पून बड़ा है और वो आपका ये बॉक्स छोटा है। इसके लिए आप एक छोटा स्पून लीजिए, इस तरह का प्लास्टिक वाला जो हमारे घर में अवेलेबल होता है, बर्थडे वगैरह में यूज होता है, तो ये घर में हमारे इजीली मिल जाता है। तो इसको इस तरह से इसी के साइज़ में हम इसको तोड़ देंगे और उसके बाद इसमें रख देंगे, जिससे बच्चों को खाने में आसानी होगी या फिर हम बाहर कहीं गए हैं, इस तरह से आ, हम रख सकते हैं और आराम से इसे यूज़ कर सकते हैं। अगली वाली tips मेरी सेम ही है। उसी तरह के बॉक्स में अगर जैसे हम फ्रूट रखते हैं तो इसको घर में बच्चे तो ऐसे कांटे वाले चम्मच से खा सकते हैं। बाहर हम इसको हाथ से भी नहीं खा सकते और कांटे वाला चम्मच हम कैरी भी नहीं कर सकते क्योंकि ये बॉक्स छोटा है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे टूथपिक लगा दीजिए जिससे खाने में आसानी होगी। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, क्योंकि हम जब बाहर जाते हैं तो हमारे हाथ गंदे होते हैं तो हम इसको हाथ से भी नहीं खा सकते हैं। तो आप ये वाली tips use कर सकते हैं जो आपका काम आसान कर देगी। अगली tips मेरी इस तरह के सीजर को लेकर के है। सीजर अक्सर देखा होगा आपने, अक्सर इसकी धार ख़राब हो जाती है। आ, कभी क्या होता है कि हमको पता नहीं होता है कि हमारे कहाँ पे ये इसकी धार सही होती है, तो आप घर में ये tips use कर सकते हैं। बस आपको एक सॉस की बॉटल लेनी है। इस तरह से आप कोई भी बॉटल ले लीजिए कांच की, तो इस पर इस तरह से आप जिस जैसे कि मैं दिखा रही हूँ वीडियो में, इस तरह से अगर आप करते हैं आठ से दस बार तो आप देखेंगे कि आपकी जो कैंची की धार है वो एकदम अच्छी हो गई है और अच्छे से काम करेगी। तो ये सीजन मेरा पहले इससे कपड़ा नहीं कटता था, ख़राब हो चुकी थी, तो ऐसे करने से मेरी ये सही हो गई, इसकी धार भी सही हो गई है। अब मैं इससे कपड़े भी कट कर सकती हूँ और क्योंकि मैं आर्ट और क्राफ्ट का काम करती हूँ तो प्लास्टिक भी इससे काट लेती हूँ, तो ये ईज़िली अब वो काम करने लगा है इस तरह की tips से। और ये वाली tips ज़रूर आप आजमाइएगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छी tips है ये। और बिना पैसे के, बिना किसी खर्च के आपका काम घर में ही आसान हो जाए। देखिए कितने आराम से कट रहा है कपड़ा, बहुत ही स्मूथ कटने लगा है क्योंकि बीच में ये ख़राब हो चुका था। तो tips अच्छी लगी हो, आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा अगर अभी आप नहीं किया है तो। अगर आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ये देखिए यहाँ पे मैं इसको चार बार फोल्ड करके अब काटूंगी तो भी ये आराम से कट रहा है। तो सीजर मेरी एकदम अच्छी हो गई है। तो ये वाली tips आप ज़रूर आजमाइएगा और फिर मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये वाली tips कैसी लगी और आपके बहुत सारे पैसे बचेंगे ये सारी tips use करके और टाइम भी बचेगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में ऐसी ही कुछ ट्रिक्स के साथ, कुछ tips के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।